हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप हमारा ये जो रिएक्ट एप्लीकेशन है इसको पेड सर्वर Hostinger में होस्ट कर सकते हो। एंड मैं एक बार दिखा देता हूँ, आपका ये जो वेबसाइट है कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, जहाँ पे हमने बहुत कुछ देखा, लाइक हम डायनेमिक रूट की मदद से डेटा फेच कर रहे थे। एंड डेटा फेच करने के लिए भी मैंने आपको बताया कि रिएक्ट राउटर में अपना खुद का एक लोडर से उसके थ्रू हमने की कॉन्टैक्ट फॉर्म में जो भी डेटा फिल करता है वो हमें हमारे कंसोल में मिलता है, वो भी रिएक्ट राउटर का ही एक जो पार्ट है एक्शन, फॉर्म एक्शन, उस, उसकी मदद से। तो ये बहुत ही ऑसम है। एंड आप देख सकते हो 404 एरर पेज भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ऑलराइट गाइस, तो इसको हम कैसे लाइव होस्ट कर सकते हैं हमारे Hostinger पे, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। And I have a special coupon code for you guys, वो मैं एकदम एंड में बताऊंगा, तो वीडियो का आप एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप एक सर्वर बाय करने का सोच रहे थे then ये वीडियो आपके लिए एकदम बेस्ट है। तो this is our website, इसका सोर्स कोड मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। सो गाइस, अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने वी एस कोड एडिटर पे आना है। ये रहा हमारा सोर्स कोड ओवर here, आप देख सकते हो this is our source code. And दो इसको मैं ऑलरेडी बिल्ड कर चुका हूँ, बट आपको ये जो डिस्ट फोल्डर है ये अभी नहीं दिख रहा है क्योंकि अभी तक आपने आपके इस प्रोजेक्ट को बिल्ड नहीं किया है। तो आपको क्या करना है, ये प्रोजेक्ट का लिंक मैं जैसे कि बोल चुका हूँ डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। ये प्रोजेक्ट ना करके अगर आपको अपना खुद का प्रोजेक्ट को भी होस्ट करना हो तो आपको आपका जो रिएक्ट का प्रोजेक्ट है उसको बिल्ड करना पड़ता है। उसके लिए क्या कमांड है आप देखिए, N P M and make sure कि आप अपना जो रूट यू आर एल पे हो वहाँ पे होना चाहिए, मतलब आपका प्रोजेक्ट जो मेन है आपको उसके अंदर होना है। मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैं the moment L S करता हूँ, ऑल राइट, देखा मैं नहीं था तो मैं अब उसके अंदर चला गया, देखा इस तरीके से, ठीक है। तो मैं सी डी उसके अंदर आ गया हूँ, अब मैं मतलब अपने प्रोजेक्ट के अंदर हूँ। सबसे पहले मेक श्योर करना, फिर आपको लिखना है N P M run and then B U I L D build आपको लिखना है। इसको मैं जूम करके दिखा देता हूँ, ये देखो ये जो पर्टिकुलर कमांड है बस इतना ही आपको लिखना है, इससे आपका जो प्रोजेक्ट है वो बिल्ड हो जाएगा फॉर प्रोडक्शन। एंड आपको एंटर हिट कर देना है। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो the moment आप एंटर हिट करते हो तो अब आपके प्रोजेक्ट पे ये जो एक डिस्ट नाम का फोल्डर है ये क्रिएट हो जाता है। बस अब आपको इन सारे चीज़ों से कुछ लेना देना नहीं, it doesn't even matter कि अगर आपने डॉट ई एन वी फाइल भी क्रिएट किया था या नहीं, वो सब कुछ ये हैंडल कर लेगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। तो आपको बस अब ध्यान में रखना है आपका डिस्ट फोल्डर जिसके अंदर आपके एसेट्स, आपके जो भी इमेजेस रहेंगे एंड आपका main index dot H T M L, क्योंकि ब्राउजर को समझता है एच टी एम एल फाइल ही है, ठीक है। तो हमने कन्वर्ट कर दी। अब आपको ये जो डिस्ट फोल्डर है इसको अब आपको अपना, चाहे वो पेड हो चाहे वो फ्री सर्वर हो, वहाँ पे आपको होस्ट करना है। सो, अब अब मैं आपको बताता हूँ एक और चीज़। सेकंड, आपका ये जो प्रोजेक्ट का मे भी हो सकता है आपने भूल गए कि आपने किस पर्टिकुलर रूट पे या कौन से फोल्डर पे ये प्रोजेक्ट को क्रिएट किया था। तब आप क्या कीजिएगा, explorer and then dot press कीजिए, द आप देखो ये एंड बूम गाइस सी आपको आपका जो मेन आप देख सकते हो टॉप पे अच्छा मैं app drive coding React Router YouTube React Router version six मेरा प्रोजेक्ट है, इसके अंदर ये जो डिस्ट है ये मुझे अपलोड करना है, ठीक है, इस तरीके से। ऑलराइट, तो ये आपका काम हो गया, आपका यहाँ से काम खत्म। अब आपको क्या करना है गाइस, आपको आपके Hostinger पे जाना होगा एंड Hostinger पे जाने के बाद आप लॉगिन कर लीजिए। तो आप देख बेसिकली यहाँ से लॉगिन करोगे, ठीक है, लॉगिन कर लीजिए। The moment आप लॉगिन करते हो तो अभी कुछ आपको इंटरफेस इस तरीके से दिखाई देता है। आप चाहो तो यहाँ पे ये देखो वेबसाइट्स, आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो तो आपके जितने भी वेबसाइट्स हैं आपको यहाँ मिल जाएंगे। आप देख सकते हो मेरे थर्टी सिक्स, मेरे मतलब बहुत सारे वेबसाइट होस्ट कर रखा है मैंने यहाँ पे, ठीक है। तो चाहो तो आप डायरेक्टली होम पे भी जा सकते हो, यहाँ पे आपका डायरेक्ट भी आ जाएगा। तो डोमेन आप देखिए, so I have this C S S course dot online, मैं मैनेज पे जा रहा हूँ एंड मैं ऑलरेडी होस्ट कर चुका हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैं ऑलरेडी यहाँ पे मैंने सब डोमेन बनाया, उस सब डोमेन में मैंने प्रोजेक्ट को होस्ट कर दी। प्रोसेस वही रहेगा, चाहे वो सब डोमेन हो, चाहे आप अपना खुद का एक डोमेन बाय करते हो। एंड आपको डोमेन बाय करने की भी नीड नहीं है। अभी थोड़ी देर रुकिए, ये ख-, खत्म होते मैं आपको बताता हूँ फ्री में डोमेन, ईमेल सब कुछ आप कैसे प्राप्त कर सकते हो, ऊपर से दस परसेंट का डिस्काउंट भी, ठीक है। तो देखिए बस आपको लॉगिन कर लेना है एंड ऑल राइट, यहाँ पे आप देख सकते हो मैनेज योर वेबसाइट, यहाँ पे आना है आपको, ठीक है। मैंने वो अपना C S S course select की, यहाँ पे आना है एंड मैं इस पर जा रहा हूँ। सो the moment आप इस पे आते हो तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका फाइल मैनेजर। फाइल मैनेजर आप ये समझ लीजिए कि ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ये भी तो मेरा एक फाइल है ना, तो सेम ये आपका यहाँ पे मिल जाएगा आपको। लेकिन उससे पहले हमें एक सब डोमेन क्रिएट करना है ताकि मैं वहाँ पे इसको होस्ट कर सकूँ। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो here we have this domain, तो डोमेन पे क्लिक करूँगा, then we have this sub domain over here, इस पे मैं क्लिक करूँगा। ऑलराइट गाइस, तो the moment आप सब डोमेन पे क्लिक करते हो तो आपको ये वाला इंटरफेस दिखाई देगा जहां पे अब आपको आपका सब डोमेन जो है क्रिएट करना होगा। तो सब डोमेन आप कितने भी क्रिएट्स कर सकते हो, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे रिएक्ट एंड then इस तरीके से राउटर, ठीक है। यार मैं यहाँ पे बोल देता हूँ custom folder for sub domain, this is it, इतना मैं कर दूंगा। रिएक्ट राउटर करके जो है मेरा एक, अ, कस्टम फोल्डर बनने वाला है मेरे वो पब्लिक अंडरस्कोर एच टी एम एल के अंदर। Sub domain created successfully. Alright guys, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे अब हमारा जो ये, अ, सब डोमेन है वो क्रिएट हो गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड ये अगर आप देखोगे तो ये हमारा एक्चुअल में, अ, अ, रूट है, बेसिकली कहाँ पे हुआ बोलने से public underscore H T M L forward slash React router, this is it. तो अब आप ये समझ लीजिए कि मैंने ये जो रिएक्ट राउटर वर्जन सिक्स के अंदर मैंने अपने जो फोल्डर ऐड किए थे, अब बस मुझे मेरे सर्वर के अंदर जो मैंने बाय किया है फोल्डर उसमें public underscore H T M L forward slash React router के अंदर मुझे ऐड करना है, बस खत्म हो गया मेरा काम, है ना। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, फाइल मैनेजर पे चलता हूँ, तो आप देख सकते हो here we have a public underscore H T M L, इस पर आपको जाना होगा ठीक है, यहाँ पे आपको रिएक्ट मिल चुका है, बस ख़त्म। सॉरी, मैं ऑलरेडी यहाँ पे ये पहले ही होस्ट कर चुका हूँ, इट्स योर रिएक्ट राउटर, ठीक है। यहाँ पे आना है, ये जो भी डिफ़ॉल्ट वाला है कंट्रोल ए डिलीट डिलीट इस तरीके से, ठीक है। ऑल राइट, यहाँ पे टॉप पे आप देख सकते हो here we have this upload का बटन, इस पे आप क्लिक कीजिए, फोल्डर पे आइए एंड ऑलरेडी uh, आप देख सकते हो रिएक्ट राउटर वर्जन सिक्स में ये जो आपका डिस्ट वाला फोल्डर है इस पे मैं क्लिक करूँगा एंड ये मेरा फोल्डर आ गया। अब मैं इसको अपलोड पे क्लिक कर दूंगा and here we have this upload. तो आप एकदम टॉप पे देख सकते हो गाइस, ओ माय गॉड हो भी गया, ये देखो हो भी गया। डिस्ट पे आना है, कंट्रोल ए सबको सिलेक्ट करना है, here at the top we have this move वाला बटन, इस पे आपको क्लिक करना है एंड आपका जो रूट है वहाँ पे आके आपको मूव कर देना है। दिस इज इट, ठीक है। तो ये जो डिस्ट है अब आप इसको डिलीट कर सकते हो क्योंकि हमारा public underscore H T M L के अंदर रिएक्ट राउटर नाम के फोल्डर में मैंने मेरा जो डिस्ट फोल्डर के जितने भी कंटेंट थे, फाइल्स एंड फोल्डर सब मैंने यहाँ पे अब ऐड कर दिया, खत्म हो गया। दिस इज इट गाइस, यही है। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे ये जो पहले था, अब रिएक्ट के बदले मैं ये कर रहा हूँ एंड आई गेस या it's React router dot C S S course dot online. So three two one and boom guys, see खत्म। ये देखो, सो अबाउट का तो पेज था भी नहीं by the way. We have this movie, देखो हमारा लोडिंग भी काम कर रहा है। वॉच नाउ पे चलता हूँ, ये भी हमारा काम कर रहा है। गो बैक कॉन्टैक्ट, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ विनोद, ईमेल में subscribe at the rate like dot share, ठीक है। दोनों I know सब्सक्राइब की स्पेलिंग रॉन्ग है but it doesn't matter. Testing, तो यहाँ पे चलता हूँ, इंस्पेक्ट करता हूँ, कंसोल पे सब हटाता हूँ एंड सेंड मैसेज करता हूँ एंड ये देख लीजिए डेटा भी हमें मिल रहा है। ये तो लाइव होस्ट हो चुका है ना, तो बस यही डेटा मुझे मेरे सर्वर को भेजना है जब हम इसमें MERN स्टैक ऐड करेंगे। तो MERN स्टैक के ऊपर भी ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ एंड ये आप खुद देख सकते हो एंड ये ऑलरेडी सिक्योर्ड भी है। देखो ऑटोमेटिक Hostinger आपके लिए वो सिक्योर्ड भी बना देता है रूट एंड मेरा ये काम हो गया। तो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। सो गाइस मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप एक सर्वर बाय करने का सोच रहे थे, I know आपको बाय करना ही पड़ेगा अगर आपको एक स्टार्टअप या अपनी बिजनेस या आपको फ्रीलांस जर्नी या अगर आपको अपना रेज्यूमे एंड ऑल दिखाना हो दुनिया को, है ना, हटके, तो गाइस आपको सर्वर लगता है। बहुत सारे सर्वर है बट मैं पिछले चार साल से Hostinger यूज़ कर रहा हूँ। प्राइस सबसे कम है, सर्विसेज सबसे ऑसम है, आपको free domain, free S S L certificate, up to hundred website आप यहाँ पे होस्ट कर सकते हो। ए आई वेबसाइट बिल्डर आपको मिलता है, ट्वेंटी फोर सेवन का चैट सपोर्ट आपको मिलता है, अरे वर्डप्रेस आपको मिलता है, thirty days money back guarantee है, मुंबई में नया डेटा सेंटर है, बहुत कुछ है। खाली आप कोई भी प्लान ले लीजिए, ठीक है। आप लेट से वेब होस्टिंग पे आइए, बेस्ट रहेगा अगर आप वीपीएस बाय करते हो, उसके ऊपर ऑलरेडी मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। लेकिन लेट से अब आप प्रीमियम पे आइए, मैंने फिलहाल अभी वेब, वेब होस्टिंग में इसको होस्ट की थी। चूज प्लान पे आप क्लिक कीजिए तो आप इस तरीके से ऐड टू कार्ट वाले पेज पे आ जाओगे। So we have multiple options, never go with one month, आपको बहुत महंगा पड़ेगा। बेस्ट रहेगा अगर आप दो साल के लिए लेते हो या एक साल के लिए या चार साल के लिए। चार साल के लिए तो सिर्फ वन फोर्टी नाइन रुपीज़।
चलो फिलहाल अभी आप एक साल के लिए, क्योंकि आपको देखना है कैसा है क्या नहीं है, है ना, चार साल तो बहुत लंबा हो जाता, बट आप सपोज एक साल के लिए ले रहे हो, दो सौ उन्नीस आपको मिल रहा है। But here I have something special for you and that is like I have a special coupon code. देखो अभी इसका जो प्राइस है वो तीन हज़ार एक सौ एक रुपया दिखा रहा है। वो भैया अगर आप देखोगे सो इट्स योर तीन हज़ार एक सौ एक रुपया। बट द मोमेंट अगर आप लिखते हो Thapa seven coupon code and then अगर आप अप्लाई पे क्लिक कर दे कर देते हो तो ओ माई गॉड, सी देखिए गाइस, अब आप खुद देख सकते हो कि ऑन द स्पॉट गाइस देखो तीन हज़ार एक सौ एक जो था वो अब आपका दो हज़ार सात सौ नब्बे हो गया। तो देखो बाय तो आपको करना ही है, आपको वो तीन हज़ार एक सौ एक में ही बाय करना पड़ता, लेकिन अगर आप Thapa seven coupon code add करते हो तो guys you will get ten percent extra discount on existing discount. और क्या चाहिए, ऊपर से मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कुछ भी होता भी है अगर तो let me know in the comment section, else यहाँ पे इनका ट्वेंटी फोर बाई सेवन का चैट सपोर्ट है, आप वहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। इतना करना है, सबमिट सिक्योर करना है एंड देन आपको फ्री डोमेन मिलेगा, फ्री ईमेल मिलेगा, सब कुछ मिल जाएगा। एंड वो सब कुछ कैसे आप प्राप्त कर सकते हो, आप यहाँ पे मेरे Playlist चेकआउट कर सकते हो, सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे ए टू जेड। कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप वीडियो में ऑलरेडी बना चुका हूँ, कोई टेंशन नहीं है। So yeah guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई रियली होप वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा एंड ये पता चल गया कितना ऑसम वेबसाइट जो हमने क्रिएट की थी उसको अब हम live server में बिना वीपीएस या क्लाउड होस्टिंग के नॉर्मल वेब होस्टिंग में कैसे होस्ट कर सकते हैं, ठीक है। So yeah guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही गाइस। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर। एंड आपको ये रिएक्ट Playlist कैसा लगा let me know in the comment section, but don't worry mega project बहुत जल्द आने वाला है, तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। मिलता हूँ कल की वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.